तो नमस्कार, कैसे हैं आप सब दोस्तों? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज मध्य प्रदेश का बेसिक लेवल से लेकर हाई लेवल तक के क्वेश्चन को आज हम इन क्लासों में देखेंगे और बहुत टाइम से हमारी मध्य प्रदेश की क्लासेस चल रही हैं। और आपको एक बात और बताना चाहेंगे, एग्जाम नज़दीक है, तैयारी में बिल्कुल भी आप ढील मत दीजिए, जितना हो सके टॉपिक से टॉपिक आप अपने कवर कीजिए, रिवीजन कीजिए। तो आइए एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे C P C T and M P exam में। तो आइए चलते देखते हैं अपना आज का पहला क्वेश्चन। ये बेसिक लेवल के क्वेश्चन है, इनको जल्दी जल्दी हम देखते चलेंगे। मध्य प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ था तो आपको पता होना चाहिए एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। इसके बाद अगला है मध्य प्रदेश राज्य का नाम मध्य प्रदेश किसने दिया था तो आपको पता होना चाहिए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। किसने दिया था? मध्य प्रदेश राज्य का नाम पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश राज्य का राजकीय पक्षी कौन सा है दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए दूधराज है, साहेब बुलबुल है, पैराडाइज, ये सारे के सारे एक ही नाम है, एक ही पक्षी के नाम है, अलग अलग है, याद रखिए। कभी भी आप कंफ्यूज मत होना कि दूधराज आ जाए या साहेब बुलबुल आ जाए या पैराडाइज आ जाए, ठीक ना, ये तीनों नाम एक हैं। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो आपको पता है राजकीय जो पशु है हमारा, अभी हमारा बारहसिंगा है। और अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का राजकीय पेड़ कौन सा है? तो बरगद है, ये भी आपको पता है। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं, राजकीय मछली कौन सी है मध्य प्रदेश की? तो महासीर है। और थोड़ा सा और आगे की तरफ देखते हैं अगला क्वेश्चन मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? तो मलखम्ब है। बिल्कुल बेसिक लेवल के क्वेश्चन है, अपन धीरे धीरे हाई लेवल पर चलेंगे। तो मध्य प्रदेश की मध्य प्रदेश की राजकीय फसल कौन सी है? तो सोयाबीन है। और इसके साथ साथ मध्य प्रदेश का राजकीय फल कौन सा है? तो आम है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, मध्य प्रदेश का राजकीय पुष्प कौन सा है? सफेद लिली है। आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे दोस्तों, हमारे चैनल यानी C P C T and M P exam के द्वारा एक तीन हज़ार प्लस क्वेश्चनों की एक PDF आपके लिए तैयार की गई है दोस्तों, जिसमें आपके लिए हिंदी रहेगा, सामान्य विज्ञान रहेगा, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान रहेगा, कंप्यूटर रहेगा और एक आपका जो नया सब्जेक्ट इंक्लूड हुआ है इस बार सामान्य प्रबंधन, वह भी आपका रहेगा। हर PDF पांच PDF रहेंगी, PDF अलग अलग रहेंगी और सब PDF में पाँच पाँच सौ प्लस क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों। अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो मैं आपको एक नंबर बता देता हूँ, नंबर है हमारा सात सौ छियासी नौ सौ चालीस इकहत्तर नवासी। इस नंबर पर आप हमको WhatsApp मैसेज कर सकते हैं दोस्तों, और नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। मात्र उनतालीस रुपये में आप इसको परचेस कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है रामायण कला संग्रहालय मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में स्थित है? तो याद रखिए जो रामायण कला संग्रहालय है वह हमारा ओरछा में स्थित है। और ओरछा किस नदी के तट के किनारे बसा हुआ है? तो बेतवा नदी के किनारे बसा हुआ है। अब ओरछा किस जिले के अंतर्गत आता है? तो आपको पता होना चाहिए निवाड़ी जिले के अंतर्गत आता है, लेकिन पहले ये टीकमगढ़ में आता था। जब से टीकमगढ़ से एक नया जिला बानवा जिला जुबला बना है, फिफ्टी टू नंबर का जिला भी हमारा निवाड़ी है। अब निवाड़ी जिले के अंतर्गत ओरछा आता है। अबू फजल की हत्या भी यहाँ ओरछा में की गई थी दोस्तों। अब चलते हैं बुंदेलों की राजधानी भी कहीं ना कहीं रहा है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है सांची का स्तूप। तो याद रखिए मध्य प्रदेश का जो सांची का स्तूप है ये रायसेन जिले के अंतर्गत आता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का पहला आदिवासी खेल विश्वविद्यालय कहाँ है दोस्तों? तो मध्य प्रदेश का पहला आदिवासी खेल विद्यालय जो है हमारा अलीराजपुर में है।
अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देश की सबसे छोटी मस्जिद यानी ढाई सीढ़ी मस्जिद कहाँ है? ये भी भोपाल में, और ताजुल मस्जिद भी भोपाल में है। इसके बाद मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद है दोस्तों, वे भी भोपाल में स्थित है हमारी। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान आईएसओ अवार्ड यानी पुरस्कार पाने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान बनाया? तो वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, जो कि हमारा भोपाल में स्थित है और बहुत ही सुंदर है। एक बार आप जरूर जरूर जाकर इसको देखिए। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। क्वेश्चन हमारा सतपुड़ा की रानी के, के नाम से किसे जाना जाता है? तो पचमढ़ी को जाना जाता है। और मध्य प्रदेश की एकमात्र जो हमारी हिल स्टेशन है तो दोस्तों या कहें तो पचमढ़ी है। और आपको पता है जैव आरक्षित क्षेत्र भी हमारा पचमढ़ी है। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत बड़े बड़े झरने हैं वहाँ पर, आप लोग जरूर एक बार जाकर देखें। मध्य प्रदेश के किस जिले में रानी लक्ष्मीबाई की समाधि है? तो याद रखिए ग्वालियर जिले में रानी लक्ष्मीबाई की समाधि है। और ग्वालियर के लोगों को भारत का जिब्राल्टर के नाम से भी जाना जाता है, या किलों की मणि के नाम से भी ग्वालियर के किले को जाना जाता है। एक क्वेश्चन से दो दो तीन तीन क्वेश्चन कैसे बनते हैं हम आपको बताते चल रहे हैं। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मध्य प्रदेश में स्थित किस किले को भारत का जिब्राल्टर कहा जाता है? जस्ट अभी मैंने आपको बताया था ग्वालियर के किले को भारत का जिब्राल्टर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में किस जिले में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय स्थित है? तो भोपाल में राष्ट्रीय मानव संग्रहालय स्थित है। और आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आपने अभी तक हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया तो जल्द से जल्द आप कर दीजिए। वहाँ पर आपको जॉब्स की अपडेट्स मिलती रहती हैं, पटवारी से छोटी से छोटी अपडेट भी हम देते रहते हैं दोस्तों। और आपको एक चीज़ बता दें, और हमने आपके लिए वहाँ पर एक चीज़ और है, WhatsApp ग्रुप भी क्रिएट किया तो उसका नंबर भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो जल्द से जल्द आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करिए। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना कहाँ है? तो उज्जैन में है। याद रखिए एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन का कारखाना, और बीना एक रिफाइनरी है बीना में है, जो कि आपको पता है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में ऐशबाग स्टेडियम है? तो याद रखिए मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में जो ऐशबाग स्टेडियम आपके लिए बनाया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में राष्ट्रीय कला संग्रहालय स्थित है? तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में राष्ट्रीय कला भवन स्थित है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, किस शहर में मध्य प्रदेश का सोमनाथ कहा जाता है? तो भोजपुर को मध्य प्रदेश का सोमनाथ कहा जाता है। छोटा सा अब अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में योजना मंडल का गठन किस वर्ष किया गया था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के किस जिले में तानसेन का मकबरा है? तो ग्वालियर में तानसेन का मकबरा स्थित है दोस्तों। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपकी मेहनत के लिए हम बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए, और आपको थोड़ा सा हमको भी मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है, थोड़ा सा मोटिवेट और सहयोग हमको कीजिए दोस्तों। चैनल पर अगर नए हैं तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस शहर को झीलों का शहर के नाम से जाना जाता है? तो भोपाल को झीलों के शहर के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? तो याद रखिए मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जो रेलवे जंक्शन है वो हमारा इटारसी जंक्शन है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में तानसेन समारोह का आयोजन होता है? तो ग्वालियर के किले में तानसेन समारोह का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो भोपाल में स्थित है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश राज्य में बहने वाली सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो मध्य प्रदेश राज्य में बहने वाली सबसे बड़ी नदी है हमारी नर्मदा नदी है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ है दोस्तों? तो जबलपुर में मध्य प्रदेश राज्य का उच्च न्यायालय है। और आपको बता दें दो इसकी खंडपीठ है, तो दो खंडपीठ कौन कौन सी है? एक हमारी इंदौर है और एक हमारी ग्वालियर है दोस्तों, ठीक है ना। तो ये चीज़ याद रखिए। हाई कोर्ट कहाँ है, मुख्य हाई कोर्ट कहाँ है हमारा उच्च न्यायालय? तो जबलपुर में। दो खंडपीठ कौन कौन सी है? एक इंदौर में और एक ग्वालियर में है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस वंश के शासकों ने खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण कराया था जो यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल भी थे दोस्तों? तो याद रखिए चंदेल वंश के जो हमारे शासक थे उन्होंने प्रसिद्ध खजुराहो के मंदिर का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले को कपड़ों का शहर कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश के इंदौर को कपड़ों का शहर के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में महाकालेश्वर मंदिर है? तो उज्जैन में, आप सभी को पता है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का एकमात्र यूनानी चिकित्सालय महाविद्यालय कहाँ स्थित है? तो बुरहानपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यावरण न्यायालय कहाँ स्थित है? तो भोपाल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में हीरा का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो मझगांव जो कि पन्ना में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का उज्जैन नगर किस नदी के किनारे बसा है? तो क्षिप्रा नदी के किनारे बसा है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में नोट छापने की जो मशीन है, देखिए यहाँ पर एक मिस्टेक हो गया है क्वेश्चन, जो नोट छापने की जो कारखाना है, प्रिंटिंग मशीन जिसको बोलते हैं, भी हमारा देवास में, और जो नोट छापने का जो कारखाना है, जो सॉरी दोस्तों नोट का वहाँ पर कागज बनता है जो नोटों का, वह हमारा होशंगाबाद में। ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है क्वेश्चन। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किजली राष्ट्रीय उद्यान है। याद रखिए कान्हा किजली राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का सबसे पुराना होने के साथ साथ मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान भी हमारा मध्य कान्हा किजली राष्ट्रीय उद्यान है। और ये और भी बड़ा था, लेकिन अब जब से हमारा छत्तीसगढ़ राज्य अलग बना है तो जी थोड़ा सा उससे छोटा हो गया है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश के किस जिले में the national news print and paper mills स्थित है? तो नेपानगर में स्थित है, ठीक ना। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में देश का एकमात्र सफेद शेर पाया जाता है? तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, शांति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित मध्य प्रदेश के पहले व्यक्ति कौन थे? तो कैलाश सत्यार्थी थी, सबको पता है ये भी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्लाह थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल, ठीक ना, इसको थोड़ा स्किप कर दें क्योंकि कुछ क्वेश्चन यहाँ पर टाइपिंग में मिस्टेक हो गए थे दोस्तों। तो आइए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश में कुल जिलों की संख्या बावन है, आपको पता है। मध्य प्रदेश में लोकसभा सीटें भी हमारी उनतीस है। और यहाँ से देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश राज्य का प्रमुख बोधघाट जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनाया गया? तो इंद्रावती नदी पर बनाया गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसे कहा जाता है? तो ग्रीष्मकालीन राजधानी हमारा पचमढ़ी को कहा जाता है। मध्य प्रदेश जिले में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान स्थित है तो मंडला में है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, इंदौर के किस जिले में चंबल नदी का उद्गम होता है? तो इंदौर में होता है। थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है क्वेश्चन यहाँ पर। तो दोस्तों आज के लिए क्लास में इतना ही रहने देते हैं और कल हम इस आपके लिए इससे अच्छा, अच्छे से अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करेंगे। जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।